हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मंजो नीटिंग चैनल फ्रेंड्स यह देखिए आज आपके लिए मैं कितना सुन्दर डिजाइन लेके आई हूँ वेल्कुल असान डिजाइन इसको आप किसी भी प्रेंट पे डाल सकते हो फ्रेंड्स लेडी स्वेटर जर्ण्स हाफ बाजी स्वेटर फूल वाजी स्वेटर बच्चों का स्वेटर जैकेट स्टॉल मफलर कैप लेकीट कुछ भी बना सकते हैं इस डिजाइन में इस design को आप किसी भी color में बना ले, light color में, dark color में, किसी भी color में बना लेंगे, हर color में ये design बहुत सुंदर लगने वाला है, ये front side से ऐसे नज़र आ रहा है, और back side से ये देखिए ऐसे नज़र आएगा, बिल्कुल साफ पता चल रहा है, कहां पे हमने सीधे फंदे डाले हैं, कहां पे हमने उल्टे फंदे डाले हैं, बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है, इसको बनाने के लिए, जो हमें फंदे चाहिए होंगे, आप eight के multiple से फंदे डालेंगे, यहां से यहां तक eight, यहां से यहां तक eight, ऐसे eight eight, करके फंदे डालते जाएंगे, last में ये दिखिए, दो जो उल्टे हैं, यह दो फंदे डालेंगे, और दो फंदे ऐस्टिच के लिए डालेंगे, तो यह डिजाइन आपके प्रोजेक्ट पे बिल्कुल अच्छी तरह से सेट आ जाएगा, आप मेरे साथ साथ बनाएंगे, मैं पूरा बोल के रपीट करती जाऊंगी, आप मेरे सा साथ बनाएंगे, तो बिल्कुल आसानी से बनेगा, इसको बनाने के लिए पहले आप बॉर्डर बना लेंगे, यह देखिए, बॉर्डर बना लेंगे, मैंने एक सीधा, एक उल्टा, ऐसा वाला फंदे बनाके बॉर्डर बनाया, अगर आपने कोई और डिजाइन का बॉर् बॉर्डर बनाते समय, आपको यह उल्टी साइट से यह देखिए, रॉंग साइट से डिजाइन स्टार्ट होगा, इसलिए पहले आप सिधी सलाई बनाते हुए, उल्टी सलाई में जाएंगे, तब फिर इस डिजाइन को बनाना स्टार्ट करेंगे फ्रेंड्स मेरी पूरी कोशिश रहती है, हर चीज डिटेल में बताती हूँ, कैसे कैसे बनाना, पूरी कोशिश करती हूँ कि बिल्कुल अच्छी तरह से बोल बोल के बताऊं, ताकि जब भी आप डिजाइन बनाने लगें, बनाते समय आपको कोई भी परिशानी ना है, आ आप बिल्कुल असानी से उस डिजाइन को आप बना लें, तो फ्रेंड्स मेरी आप से हमबल रक्वेस्ट है, कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर किया करें, बेल आइकन फ्रेंड्स जडूर प्रेस किया करें, ताक कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें, तो चलो फिर इस डिजाइन को बनाना, स्टार्ट करते हैं, कैसे बनाएंगे, आप भी पहले ये देखिए 8 के मल्टिपल से, 8, 8, 16 फंदे डालिए, 2 फंदे एक्स्टा डालिया है, और 2 फंदे एस्टेज के लिए, मैंने 20 फंदे डालिया है, ये डिजाइन रॉंग साइट से स्टार्ट होगा, मैंने पहले भी बताया है, रॉंग साइट से, उल्टी साइट से स्टार्ट होगा, त सीधी सलाई बनाते हुए उल्टी रो तक जाएंगे आप बॉर्डर बनाएंगे तो बॉर्डर बनाते समय सीधी सलाई बनाते हुए जाएंगे और उल्टी सलाई में यह डिजाइन शुरू करेंगे सिक्स रो का डिजाइन है फ्रेंज सिक्स रो आपको बार बार रपीट करते जाना है यह डिखिए में उल्टी साइट पर आगई अब डिजाइन की फर्स्ट रो स्टार्ट करेंगे पहला फंदा स्किप करेंगे अब दो फंदे पहले सीधे बनाएंगे दो फंदे सीधे धागा पीछे छे फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच पांच छे यह देखिए दो फंदे सीधे बनाएं दो चार छे छे फंदे हमने उल्टे बनाएं एट फंदो का डिजाइन है अब फिर से हम ऐसे ही रपीट करेंगे धागा पीछे करेंगे फ्रेंड्स थोड़ा पीछे आना पड़ेगा यह सिक्स फंदे यह देखिए सिक्स फंदे पीछे आएंगे आप यह देखिए हमने दो फंदे सीधे बना लिये थे अब इस फंदे को यह पहले वाला फंदा बिना बुना रखेंगे और चार फंदे उल्टे एक दो तीन चार फंदे उल्टे इस फंदे को बिना बुना यह देखिए दो फंदे सीधे एक फंदा बिना बुना रखेंगे चार फंदे उल्टे फिर से एक फंदा बिना बुना रखेंगे तो ये आठ फंदों का डिजाइन यहां पे complete, फिर धाग आगे करेंगे, फिर से दो फंदे सीदे, धागा पीछे, पहले फंदे को बीणा बुना निकाल लेंगे, फिर चार फंदे उल्टे, दो, तीन, चार, फिर से एक फंदा बीणा बुना रखेंगे, फिर धागा आगे करेंगे दो फंदे सीधे दिजाइन के फर्स रो चल रही है धागा पीछे एस्टिच उल्टा निकालेंगे डिजाइन की सेकेंड रो पहला फंदा स्किप करेंगे अब ये दिखिए दो फंदे उल्टे नज़र आ रहे हैं दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे, इस फंदे को जो पहले हमने बिना बुना लिया था, बिना बुना निकाल लेंगे, फिर चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, फिर से इस फंदे को बिना बुना निकाल लेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे हमें उल पीछे इस फंदे को बिना बुना लेंगे चार फंदे सीधे बनाएंगे एक फंदा बिना बुने धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे एस्टिच सीधा निकालेंगे डिजाइन की सेकेंड रो कम्प्लेट थर्ड रो पहला फंदा स्किप करेंगे धागा अगे दो फंदे सीधे धागा पीछे बिना बुना फंदा बिना बुना निकालेंगे फिर चार फंदे उल्टे यह बिना बुना पंदे लेंगे धागा आगे करेंगे और दो फंदे हम सीधे बना लेंगे पिर से धागा पीछे बिना बुना फंदा लेंगे और चार फंदे उल्टे ये बिना वोना फंदा लेंगे फिर दो फंदे सीधे एक फंदा एस्टिच उल्टा थर्ड रो कम्प्लीट ये देखिए थर्ड रो कम्प्लीट फोर्थ रो पहला फंदा स्किप करेंगे दो फंदे उल्टे एक फंदा बिना वोने निकाल लेंगे फिर चार फंदे सीधे फिर इस बिना वोने फंदे को बिना वोना निकालेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे इस बिना वोने फंदे को बिना वोना निकालके चार फंदे सीधे डिजाइन की फोर्थ रो चल दिया फ्रेंड्स बिना वोना वोना निकालके धागा अगे करके फिर दो फंदे उल्टे एस टिच हम सीधा निकालेंगे फोर्थ रो कम्पलीट फिफ्थ रो फिफ्थ रो में पहला फंदा स्किप करेंगे फिर धागा आगे करेंगे ये देखे सीधे फंदे सीधे बनाएंगे धागा पीछे करेंगे बिना वोना फंदा बिना वोना निकालेंगे फिर चार फंदे उल्टे बिना बुना फंदा बिना बुना निकाल लेंगे धग आगे करेंगे फिर ये दो फंदे जो सीधे नजर आ रहे हैं इने सीधा बनाएंगे दगा अपनी तरफ बिना बुना फंदा बिना बुना निकाल लेंगे चार फंदे उल्टे एक फंदा बीना बुना धगा आगे करेंगे दो फंदे सीधे धगा अपनी तरफ एस्टिच उल्टा फिफ्ट रो कम्प्लीट सेक्स रो ध्यान से देखिए ये देखिए फिफ्ट रो तक हमारा डिजाइन ऐसे बनेगा सेक्स रो पहला फंदा स्किप करेंगे ध्यान से देखना है फ्रेंज आपने दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे अब ध्यान से देखिए ये बीना बुना फंदा हम इस साइड पे लाएंगे और ये पिछे से दो फंदे दो फंदे आगे लाएंगे और बिना बुना फंदा इस साइड पे लाएंगे इस सलाई में फिर दो फंदे भी इस सलाई पे ले लेंगे अब तीन फंदों को हमें सीधा बनाना है एक दो और ये तीन तीसरे फंदे को भी हमें सीधा बनाना है ये देखिए ऐसे आएगा फिर अब इस वाले बिना बुने फंदे को आगे लाएंगे आगे की साइड से और ये दो फंदे पिछे की साइड से दूसरी साइड लेके जाएंगे अब इस बीना मुने फंदे को इस स्लाई पर ऐसे ले लेंगे यह दि किए फिर इसे सीधा बनाएंगे तीन फंदो को हम सीधा बना लेंगे यह दिखिए यह ऐसे आएंगे फिर से दो फंदों को उल्टा बना लेंगे धागा पीछे फिर वैसा ही करेंगे दो फंदे पीछे की साइड से इस स्लाइपे ले आएंगे और बिना बुना फंदा इस स्लाइपे लेंगे फिर ये दो फंदे भी इस स्लाइप ले लेंगे और अब तीन फंदों को हमें सीधा बनाना है सीधा बनाना ये देखिए अब इस फंदे को आगे की तरफ से और इन दो फंदों को पीछे की तरफ से दूसरी साइड लेके जाएंगे इस लाइपय ले लेंगे अब फिर से इन तीन फंदों को हमें सीधा बनाना है 1-2-3 ये देखिए दो फंदे उल्ठे एस्टिछ हम सीधा निकालेंगे ये देखिए ये सिख्तरों का डिज़ाइन ऐसे ही बनता जाएगा ये देखिए ऐसे बनता जाएगा अब फिर से आगे हमने फिर से उल्टी रो से स्टार्ट करना है, डिजाइन हमेशा उल्टी रो से ही स्टार्ट होगा, यह सिक्स रो का डिजाइन ऐसे बनता जाएगा, इनी सिक्स रो को आप बार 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 आगे आगे कंटिन्यू करते जाएंगे, तो यह डिजाइन ऐसे बन क्या है फ्रेंड्स बिलकुल असान डिजाइन है इसे बना के जरूर ट्राइ करना फ्रेंड्स मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना थैंक्यू फो यूर टाइम आगे मिलेंगे हम ने वीडियो के साथ